शिव महापुरान की तठाकती है तार्काच विदुम्माली कमलाक्चकी के प्राण छूट जाते हैं एक विदल और उत्पन नाम के असूराकर माता पारवती के सुरूप को दिखकर लोभीत होते हैं कामस्त होते हैं तब भगवान मा जगजनी जगदम्मा ने कुंदुक उठाकर प्रहार करकर उनके प्राणों को हरा था तो शिव जी का नाम कुंद के इश्वर बढ़ा शंकर जी का एक नाम कुंद के इश्वर बढ़ा महाराज सास्त्र कहता है जिसको गठिया की तकलीफ हो जाती है या हाथ पेर में जगणन्थ पन होने लगती है कहीं बेट जाओ तो घुटने से उर्टे नहीं बनता या रात्री को सो रहे हो तो कमर अकड़ जाती हो या पी तकड़ जाती हो उसके लिए कुंद केश्वर महादेव का पूजन किया जाता कुंद केश्वर महादेव का पूजन कैसे करना है तो महाराज सास्त्र कहता है चन्न को तिली के तेल में घोल कर प्रदोष के दिन संकर भगवान के शिरी विग्रह पर शंकर के शिविलिंग पर उसको लेपन किया जाता है मारत लेपन करने के बाद बाबा का इसनान कराया जाता है इसमें चंदन का लेपन पहले किया जाता है बाबा को दिली के दिल के साथ और बाद में इसनान कराया जाता है तो बाबा को शिवलिंग का इसपर्ष करते हुए चन्नन का लेपन और फिर बाबा को जल का इसनान, दूर इसनान, दही इसनान, जो भी पंचामत लेकर गए हो इसनान, इसनान करने के बाद में, बाबा पर साथ व्रक्ष की पत्तियां, कोई से भी साथ व्रक्ष, आपके गर म रातरी को सोने से पहले एक बेलपत्र का सेवन जो बाबा को चड़ाये गया है उसमें से लाकर कर लिया जाता है कुंद कैश्वर महादेव का नाम लेकर उस बेलपत्र को खा लिया जाता है तो घुटने में, कमर में जो जगडन होती है या गटिया का जो तकलीफ होता है उससे दीरे दीरे मिवारण होना प्रारम हो जाता है कुंद कैश्वर महादेव एक बाद नाम बोलिए जम के बोलो कुंद कैश्वर महादेव